हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Reena Real life में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और खुश होंगे। तो यहाँ मैं लेकर आई हूँ कटहल। ये देखिए बिल्कुल ताज़ा ताज़ा कटहल है और इसको मैंने दो टुकड़े में काटा और इसका जो गोंद है वाइट कलर का दूध है ये निकल रहा है। तो हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे तो फिर ये दूध निकलना बंद हो जाएगा और मतलब थोड़ा सा चिपचिपा कम होगा। तो इसको पेपर लगा के ही काटिए। तो पेपर लगाने से ये होता है कि आपका जो भी स्लैब है या फिर जहाँ भी आप काट रहे हैं तो वो गंदा नहीं होगा। तो ये बिल्कुल ताज़ा ताज़ा कटहल है। तो आज मैं इसकी बनाने वाली हूँ कोफ्ते, कटहल कटहल के कोफ्ते। वैसे आपने बहुत खाए होंगे कटहल के कोफ्ते, पर आज मैं जिस तरीके से बनाऊंगी वो तरीका आप एक बार फॉलो करके देखिए तो काफ़ी स्वादिष्ट और बहुत ही बढ़िया बनने वाली है आपकी कटहल के कोफ्ते और एक ही बार में परफेक्ट बनने वाली है। तो ये मैं कटहल के जो जो भी मतलब वेस्ट पार्ट है उसको निकाल के मतलब अलग रख रही हूँ और जो खाने वाला पार्ट है उसको मैं काट काट के पानी में रखती जा रही हूँ। तो इसके छिलके उतारना ज़रूरी होता है, छिलके और बीच वाला पार्ट जो है जो खाया नहीं जा सकता है उसको उतारना ज़रूरी होता है। तो इस तरह से मैंने सारे कटहल को काट लिया है, पूरा का पूरा कटहल मैंने काट लिया और ये देखिए इतने बड़े बड़े पीस मैंने रखे हैं इसके। और ये जो पेपर है इसको मैंने हटा दिया, एक ही साथ में सारी गंदगी ख़त्म हो गई। उसके बाद हम कटहल को बहुत अच्छी तरह से धोएंगे, दो से तीन बार धोएंगे। तो एक बड़ा सा मैंने जो भी है धोने के लिए लिया है बर्तन और ये देखिए मैंने इसमें पानी डाल दिया और इसको बहुत अच्छी तरह से मैंने दो तीन बार धो लिया। फिर कुकर में सीधे डाल दिया और कुकर कुकर में हम डालने के बाद इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और हल्दी डालेंगे। फिर इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, लगभग एक कटोरी के लगभग, छोटा वाला कटोरी में समझिए एक कप पानी डालेंगे इसमें। तो मैंने डाल दिया यहाँ पे पानी थोड़ा सा। उसके बाद कुकर को दो सीटी लगने तक छोड़ देंगे, मतलब इसे तेज आंच पर दो सीटी लगाएंगे और उसके बाद ये बहुत अच्छी तरह से पक जाएगा, मतलब कटहल बहुत अच्छी तरह से गल जाएगा। तो कुकर में दो सीटी लग चुकी है। उसके बाद ये देखिए कटहल बहुत अच्छी तरह से पक गया है। इसी तरह से हमें चाहिए कटहल को। तो ये पक गई है बहुत अच्छी तरह से। इसको अब हम छान लेंगे, मतलब इसका पानी अलग कर देंगे, जितना भी इससे पानी निकलेगा हम उसे अलग कर लेंगे। तो इस तरह का आप एक छन्नी ले सकते हैं, स्टेनर ले सकते हैं आप इस तरह का, और उसमें रखिए कटहल को और कटहल से जितना भी पानी निकलता है आप इससे निचोड़ के निकाल देंगे हम। देखिए इस तरह से मुट्ठी बांध बांध के हम इसका जितना भी पानी होगा एक्स्ट्रा वो निकाल लेंगे, वरना अगर हम पानी नहीं निकालेंगे तो इसमें मतलब जो भी हम बेसन वगैरह डालेंगे तो वो ज़्यादा बेसन चला जाएगा और बिल्कुल बेसन बेसन सा लगेगा। तो इस वजह से हम इस तरह से मतलब पानी को अलग कर लेंगे।
तो हमने इसका सारा पानी निचोड़ लिया है और इसे अब इस तरह से मतलब मैश करेंगे, हाथ से ही इसको पूरा अच्छी तरह से मैश करेंगे ताकि इसके थोड़े बहुत छोटे मोटे टुकड़े रह जाएं तो कोई बात नहीं। तो उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे बेसन, और बेसन हम इतना ही डालेंगे, मतलब कम से कम डालेंगे जितने में ये मतलब बाइंड हो जाए अच्छी तरह से, एक गोल सा शेप आ जाए इसका। बस इतना थोड़ा सा ही हम एक दो चम्मच के करीब ही बेसन डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच बेसन डाला, उसके बाद एक बांध के देखा इस तरह से लड्डू सा, तो ये बिल्कुल बंध रहा था अच्छी तरह से। तो मैंने दोबारा से बेसन नहीं डाला, बस दो चम्मच बेसन में ये काफ़ी है। तो इसके बाद हम इसे लड्डू से बनाएंगे, इतने बड़े बड़े। देखिए आप छोटे बड़े किसी भी साइज के आप लड्डू बना सकते हैं। तो मैंने इस टाइप के लड्डू बनाए हैं, ये देखिए, और बहुत जल्दी जल्दी बन रहा है, हाथ में चिपक भी नहीं रहा है। और बेसन अगर ज़्यादा डाला जाए तो बेसन का स्वाद ज़्यादा आएगा और कटहल का स्वाद बिल्कुल नहीं आएगा। तो इस वजह से जितना हो सके कम बेसन डाला जाए तो ठीक रहेगा, मतलब कोफ्ते बहुत अच्छे बनेंगे और बिल्कुल सॉफ्ट से बनेंगे। तो ये देखिए हमारे सारे लड्डू बनकर तैयार हैं, बिल्कुल गोल गोल से, बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छे। फिर मैंने जलाया गैस और गरम किया कढ़ाई। फिर जब कढ़ाई अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो मैंने डाला यहाँ पे तेल। आप यहाँ पे कोई सा भी तेल यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तेल डाला। उसके बाद जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो एक एक कोफ्ते हम यहाँ पे डालते जाएंगे। और ये देखिए बिल्कुल चिपकेगा नहीं, बहुत ही अच्छा बनने वाला है। जितना हो पाए एक बार में तीन चार पाँच छः जितना भी हो पाए आप तल सकते हैं। और चम्मच से इस तरह से इसको हिलाते जाएं अच्छी तरह से, और कम आंच में ही पकाएं तो ये अंदर तक बिल्कुल बहुत अच्छी तरह से पक जाएगा। और ते, तेज आंच कर दिया जाए तो फिर ये ऊपर से बिल्कुल काला हो जाएगा और अंदर से बिल्कुल भी नहीं पकेगा। तो कम आंच में पकाइए और थोड़ी देर तक पकाइए सुनहरे होने तक, तो ये बहुत अच्छी तरह से पक जाएगा। तो यहाँ देखिए हमारा पहला बैच बनकर रेडी है और मैं इसे उतार दूंगी। और बिल्कुल गोल गोल से बहुत ही देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। ये बॉल्स बनकर रेडी हैं। उसके बाद मैंने डाला दूसरा बैच, फिर दूसरा बैच भी फ्राई करके हमने उतार दिया। उसके बाद ये देखिए कितना अच्छी तरह से पका है, अंदर तक बिल्कुल भी बहुत अच्छा बना है ये। तो अब हम तैयारी करेंगे इसकी ग्रेवी बनाने की। तो यहाँ मैंने सारा तेल निकाल लिया है। उसके बाद इसमें जितना तेल से मतलब ग्रेवी बन जाए, लगभग तीन चार चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे तेल रखा है। और यहाँ पे डाला तेज़पत्ता, सबसे पहले दो तेज़पत्ता डाला और मैंने प्याज काट के डाला है यहाँ पे, बारीक बारीक बिल्कुल प्याज काटा है मैंने यहाँ पे। एक बड़ा सा प्याज लिया है मैंने और इसे मैं डालकर यहाँ पे अच्छी तरह से भून दूंगी, बिल्कुल सुनहरा होने तक इसे आराम से मतलब भूनेंगे प्याज को। और जब प्याज अच्छी तरह से भून जाए तो हम इसमें डालेंगे मसाला हमारा।
तो ये हमारा मसाला जो है ये बिल्कुल देसी मसाला है। इसमें धनिया, जीरा और सारे गरम मसाले भी हैं। इसमें अदरक अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट है ये, और इसमें हल्दी भी डाला हुआ है जो कि हमने घर में बनाया है ये मसाला। उसके बाद टमाटर हम डालेंगे। टमाटर का पीसा हुआ टमाटर, मतलब इसको या तो आप ग्राइंडर में पीस सकते हैं या तो सिलबट्टे पर कहीं भी पीस सकते हैं। तो मैंने इसे सिलबट्टे पर पीसा है। उसके बाद मैंने डाला यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच और स्वाद के अनुसार नमक डाला। फिर इस इसको हम अच्छी तरह से चलाते जाएंगे। जब तक के मसाले में से तेल ना निकल जाए तब तक हम इसे मसाले को भूनते जाएंगे। और बहुत अच्छी तरह से मसाला भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे हमारा कोफ्ता जो हमने फ्राई करके रखा था, मतलब गोल गोल कोफ्ता जो हमने बना के रखा था, वो हम यहाँ पे डाल देंगे मसाले में। उसके बाद इसको बहुत अच्छी तरह से चलाएंगे ताकि कोफ्ते में मसाले अच्छी तरह से घुल मिल जाएं। तो इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। आपको जितना ग्रेवी चाहिए आप पानी डाल सकते हैं, मुझे ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए इसलिए मैं पानी थोड़ा सा कम ही डाल रही हूँ यहाँ पे। तो उसके बाद ये देखिए हमारा कोफ्ता बनकर बिल्कुल रेडी है खाने के लिए और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा कोफ्ता बना है ये। अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो मेरा ये छोटा सा वीडियो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और ये रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा मेरे वीडियोस को, ताकि मुझे आगे मोटिवेशन मिलता रहे इसी तरह से काम करने का। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखिएगा और मेरा सपोर्ट बनाए रखिएगा।